Hello friends and welcome to my channel Apna Insurance Wala. Hello friends, आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको कुछ प्रैक्टिकल एक्टिविटीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे और हम गारंटी से कह सकते हैं कि कि अगर आपने ये एक्टिविटी कर ली तो आपका इंश्योरेंस बिजनेस में ग्रोथ ज़रूर होगी। तो फ्रेंड्स, टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधे बात करते हैं कि एक्टिविटी क्या है और आप इसे कैसे कर सकते हैं। एक्टिविटी करने से पहले क्या-क्या प्रिपरेशन करें। सबसे पहले आप एक फॉर्मेट बना लें जिसमें serial number, name, occupation, mobile number जिसमें आपका व्हाट्सएप में हो, ऑफिस एड्रेस और सिग्नेचर होने चाहिए। इट्स इस कॉलम को आपको ज़रूर लेना है, चाहे तो आप इसमें और कॉलम भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप नए एजेंट हैं या आपका बिजनेस अभी ज़्यादा बड़ा नहीं है तो आपके पास काफ़ी समय खाली रहता होगा, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि ये एक्टिविटी आप खुद ही करें। और अगर आप बिजी एजेंट हैं तो आप इसके लिए कोई भी एम्प्लॉय भी अपॉइंट कर सकते हैं, पर ध्यान रखिए कि आपको डेली इस एम्प्लॉय से रिपोर्ट लेनी है और क्रॉस चेक भी करना है कि एक्टिविटी सच में हो रही है या नहीं हो रही है। तो अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, अब आप अपने शहर के किसी ब्लॉक में निकल जाएं और कम से कम पाँच प्राइमरी स्कूल को कवर करिए। ज़्यादातर प्राइमरी स्कूल का समय नौ से तीन तक होता है। आप कोशिश करिए कि स्कूल स्टार्ट होने के तीस मिनट के बाद ही जाएं, मतलब नौ तीस पर आप जा सकते हैं। एवरेज हर प्राइमरी स्कूल में पाँच से छः टीचर्स होते हैं और उनको इनकम टैक्स बचाने के लिए सेविंग करनी ही पड़ती है, जो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। तो अब आपको वहाँ क्या करना है, अभी जैसे नया साल शुरू ही हुआ है तो जनवरी, फरवरी, मार्च में आपके पास अपने नाम के प्रिंट हुए न्यू ईयर के कैलेंडर होते हैं और अगर नहीं है तो आप उन्हें प्रिंट करा लीजिए और कैलेंडर को उन स्कूल के टीचर्स में डिस्ट्रीब्यूट करिए। साथ ही एल आई सी के किसी प्लान कॉम्बिनेशन का पैम्पलेट भी प्रिंट करा लें, उसको भी आप उन्हीं के साथ में उन अपनी टीचर्स को दे सकते हैं। और साथ में आप मोबाइल नंबर, स्कूल एड्रेस ज़रूर नोट कर लीजिए। उसके साथ ही कोशिश करें कि वो भी आपका मोबाइल नंबर नोट कर लें या अपने फ़ोन में सेव कर लें, जिससे जब भी आप उनको मोबाइल नंबर को अपनी ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड करते हैं तो व्हाट्सएप व्हाट्सएप पर जो आप मैसेज करेंगे उन्हें तो उनको आपके मैसेज मिलेंगे तो और आपको वो आसानी से आइडेंटिफाई कर लेंगे। फ्रेंड्स, कोशिश करें जिस स्कूल में आप जाते हैं यहाँ के सारे पाँच छः टीचर्स को आप उस प्लान कॉम्बिनेशन की डिटेल में बता दें और डील क्लोज़ करें। अगर नहीं होती है तो कोई बात नहीं, उनके पास रीडिंग मटेरियल यानी वो पैम्पलेट ज़रूर छोड़ दें। उनको बताएं कि आप life insurance, health insurance, vehicle insurance में भी डील करते हैं। और अगर आप मार्च के बाद जाते हैं तो कैलेंडर की जगह अपने नाम की रिंग, की रिंग या पेन या फिर एटीएम कार्ड होल्डर भी दे सकते हैं।
अगर आप दिन में पाँच स्कूल कवर करते हैं तो आप कम से कम 25 से 30 टीचर्स को कांटेक्ट में ले आते हैं। मैं श्योर हूँ आप अगर अच्छे से अपना प्लान को प्रेजेंटेशन देते हैं, कम से कम एक पॉलिसी थी तो आप कर ही लेंगे, साथ ही साथ बाकी के सारे कॉन्टैक्ट आपके दोबारा भी काम आ जाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने प्रीमियम ले? एवरेज 1.5 लाख की सेविंग पर सेक्शन 80C के अकॉर्डिंग टैक्स में छूट मिलती है। तो जो भी प्लान कॉम्बिनेशन बताएं उसमें मंथली सेविंग 5000 से लेकर 15,000 तक होनी चाहिए। इस प्रकार से ही उन्हें बताइए। प्लान दिखाते हुए कोशिश करें कि जो आप प्रीमियम लेते हैं वो मंथली ही लें और नैच के थ्रू ही करें। इससे आप बड़ा प्रीमियम आसानी से कर पाएंगे और ग्राहक को भी बड़े अमाउंट का बर्डन नहीं पड़ेगा। जो एजेंट नहीं जानते हैं कि नैच क्या है, उनको मैं बताना चाहती हूँ कि नैच एक फॉर्म होता है जिससे हर महीने के महीने किश्त बैंक से कर, अपने आप ही करती रहती है। एजेंट या ग्राहक को LIC ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब बात करते हैं रिजल्ट की। अगर इन 25 से 30 लोगों में आप एक से भी मिनिमम 5000 की मंथली सेविंग की पॉलिसी कर लेते हैं तो एवरेज हर महीने छुट्टियों को हटा के 20 पॉलिसी और साल की 240 पॉलिसी आप कर पाएंगे। मतलब एक एक्टिविटी से आप साल की 240 पॉलिसी आसानी से कर पाएंगे।
तो अब बात करते हैं प्रीमियम की। एक पॉलिसी में पर मंथली 5000 का प्रीमियम है, यानी साल में 12 महीने होते हैं तो साल का एक पॉलिसी में 60,000 रुपीज़ जमा हो रहे हैं। आपने साल की दो सौ चालीस टू फोर्टी पॉलिसी की है तो टू फोर्टी इंटू सिक्सटी थाउजेंड यानी जो आपने टोटल बिजनेस किया है वो होगा 1 करोड़ 44 लाख का। तो ये है नैच और डेली काम करने की ताकत।
अब बात करते हैं सबसे बड़ी समस्या की, सबसे बड़ी प्रॉब्लम की। आप भी जानते हैं कि ये आसान है, हो जाएगा, केवल तभी जब हम डेली काम करेंगे, ये तभी पॉसिबल है। इसमें सबसे बड़ी समस्या या सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आलस्य यानी टालने की आदत। इसका भी सॉल्यूशन है। आप जो भी रोज़ मीटिंग करते हैं उनकी सेल्फी ज़रूर लें और हमारे ऑफिशियल नंबर nine four five two one four seven double five eight पर आप इसे व्हाट्सअप कर दीजिए। ये ऑफिशियल नंबर है, इस नंबर पर आपकी कॉल पिक नहीं होगी, इसलिए सिर्फ आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस तरीके से व्हाट्सअप का यूज़ करके, जैसे आप हमारे नंबर पे अगर आप हमेशा रिपोर्ट करेंगे, यानी हर पर डे का रिपोर्ट करेंगे, तो आपके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनी रहेगी, आप रिस्पॉन्सिबल बनेंगे, यानी आपका एक मेंटर है, ये दिमाग में सोचिए। किसी भी कंपनी में एम्प्लॉयज़ तभी काम करते हैं जब उसके बॉस का प्रेशर होता है, लेकिन यहाँ पे हम आपके बॉस नहीं बनना चाहते, आपके मेंटर बनना चाहते हैं, आपका साथ देना चाहते हैं।
ताकि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझें। और पर डे आप हमें इस व्हाट्सएप पे अगर मैसेज करेंगे तो आपको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसानी से समझ आएगी। अगर आप इस नंबर पे व्हाट्सएप नहीं करना चाहते हैं तो आप अपने डीओ को भी पर डे की रिपोर्ट दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, हमें MDRT अचीव करनी है। आप सबको ये फैसला करना होगा कि आपको MDRT अचीव करनी है या नहीं करनी है। उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेंगे और अगर आपने साथ दिया तो MDRT की हम ज़रूर करेंगे, सब मिलकर काम करेंगे और ज़रूर जीत के दिखाएंगे।
Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.